नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, आज हम बनाएँगे lobia ki sabji. बहुत ही टेस्टी और बहुत ही कम समय में बन के तैयार होगा और खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हम ले लिए हैं लोबिया, इसको हम रात में भिगो के रख दिए थे। इसका पानी हम निकाल के अलग कर लिए हैं। अब चलते हैं इसको बॉयल करने के लिए। तो यहाँ पर हम ले लिए कुकर, सारे लोबिया को डाल देंगे और इसमें हम डालेंगे थोड़े से नमक, यानी कि हाफ चम्मच नमक डालेंगे और एक चौथाई चम्मच हल्दी डालेंगे और इसमें हम थोड़े से पानी डाल के इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और ढक्कन लगा के इसको पकाएंगे। तो एक सीटी हम फुल आंच में लगाएंगे, बाकी चार से पाँच सीटी हम मीडियम फ्लेम पे लगाएंगे। तब तक इधर लोबिया बॉयल हो रहा है, तब तक हम मसाला तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम ले लिए आठ से दस कली लहसुन की, दो हरी मिर्ची, दो लाल मिर्ची और हाफ इंच अदरक लिए हैं। और यहाँ पे हम दो टमाटर लिए हैं काट करके। अब इसका हम पेस्ट बना लेते हैं। तो इसमें थोड़े से पानी डाल के इसका हम पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए इधर हमारा जो लोबिया है बॉयल हो गया है। ये देखिए सीटी भी निकल गई, ठंडा हो गया है। तो ये देखिए लोबिया अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो गया, यानी कि बहुत ही अच्छी तरीके से बॉयल हो गया है। अब इसको एक थाली में हम निकाल लेंगे। अब यहाँ गैस पे चढ़ा रखे हैं कढ़ाई। इसमें हम डालेंगे दो बड़ा चम्मच सरसों तेल। तेल आप कोई भी ले सकते हैं। और यहाँ पे डालेंगे दो टुकड़े दालचीनी के, दो तेज़पत्ता, एक चक्र फूल और दो बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, एक चौथाई चम्मच हींग डालेंगे और हाफ चम्मच जीरा और इसको हल्का हल्का चला लेंगे। अब यहाँ पे डालेंगे दो लाल मिर्ची और इसको भी हल्का हल्का भून लेंगे। भूनने के बाद यहाँ पे हम डालेंगे दो बारीक कटी हुई प्याज और इसको हम ब्राउन होने तक चलाते हुए भून लेंगे। तो ये देखिए हमारी जो प्याज है ब्राउन हो गया है। जो टमाटर का पेस्ट तैयार किए थे उसको इसमें डाल देंगे और अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। और यहाँ पे डालेंगे नमक। तो नमक हम लोबिया में डाल के बॉईल किए थे, उसी हिसाब से यहाँ पे भी हम नमक डालेंगे और इसको हम ढक्कन लगा के तीन से चार मिनट पका लेंगे। तो ये देखिए चार मिनट हो गया है।
इसको भी हम चला लेंगे। अब यहाँ पे डालेंगे हाफ़ चम्मच हल्दी पाउडर, हाफ़ चम्मच सब्जी मसाला, हाफ़ चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। तो दोस्तों ये कश्मीरी लाल मिर्च है, तीखी ज़्यादा नहीं होती है, बस कलर के लिए इसमें डाले हैं। और इसको भी अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। ढक्कन लगा के इसको भी चार से पाँच मिनट पका लेंगे मीडियम फ्लेम पे। ये देखिए चार मिनट हो गया है। देखिए हमारा जो मसाला है अच्छी तरीके से भुन गया है। देखिए मसाले से तेल अलग हो गया है। जो मसाला है अच्छी तरीके से भुन गया है। अब यहाँ पे डालेंगे एक चम्मच आमचूर पाउडर और इसको भी अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है दोस्तों lobia ki sabji का। और इसमें हम डालेंगे गर्म पानी। तो पानी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, जैसा आपको ग्रेवी चाहिए, गाढ़ा या पतला। अब यहाँ पे डालेंगे जो हमने बॉईल किए थे लोबिया को और उसको डाल के अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। तो देखिए हल्दी हमने डाले थे लोबिया में बॉईल करते समय, तो कितना अच्छा कलर आया है दोस्तों। और इसको ढक्कन लगा के हम तीन से चार मिनट पका लेंगे मीडियम फ्लेम पे। तो ये देखिए चार मिनट हो गया है पकते हुए। अब इसमें डालेंगे गरम मसाला हाफ़ चम्मच, एक चम्मच कसूरी मेथी डालेंगे क्रश करके। इससे क्या होगा कि बहुत ही अच्छा फ्लेवर निकल के आएगा दोस्तों सब्जी में से। खुशबू तो बहुत ही अच्छी आ रही है दोस्तों। अब इसको हम चला के मिक्स करेंगे। दो मिनट के लिए इसको ढक्कन लगा के हम पका लेते हैं। तो ये देखिए दो मिनट हो गया है। देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है दोस्तों। और इसकी ग्रेवी भी अच्छी तरीके से गाढ़ी हो गई है, हम देख सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, तो बहुत ही टेस्टी बना है दोस्तों, खुशबू तो बहुत अच्छी आ रही है। अब इसमें हम तड़का लगाने के लिए यहाँ गैस पे चढ़ा रखे हैं तड़का पेन। इसमें हम डालें एक चम्मच घी और यहाँ पे डालेंगे लंबे टुकड़ों में कटे हुए अदरक एक इंच, दो लंबी कटी हुई हरी मिर्ची और इसको भी हम हल्का हल्का भून लेंगे। हल्का भूनने के बाद हम सब्जी के ऊपर इसको डाल देंगे इस तरीके से। देखिए तो बहुत ही टेस्टी लगता है दोस्तों ये तड़का लगाने से सब्जी का टेस्ट और बढ़ जाता है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कितना अच्छा कलर आया इसमें और बहुत ही टेस्टी देखने में लग रहा है दोस्तों। तो खाने में तो बहुत ही ज़बरदस्त लगेगा। देखिए हमने प्याज डाल के इसको सर्व कर लिए हैं, आप देख सकते हैं।
ये देखिए दोस्तों, कितना अच्छा लग रहा है, आप देख सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनती है दोस्तों। इस तरीके से बनाएँगे लोबिया की सब्ज़ी तो लोग मांग मांग के खाएँगे, इतना ही टेस्टी बनता है दोस्तों। तो हम इसको चावल के साथ सर्व किए हैं। आप चाहें इसको रोटी, पराठा या पूड़ी किसी के साथ इसको खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो दोस्तों, आज की हमारी लोबिया की सब्ज़ी आपको पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिए, कमेंट में ज़रूर बताइए कि कैसा बना है। और दोस्तों, आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलिए। और इस तरीके का लोबिया की सब्ज़ी एक बार ज़रूर ट्राई करिए, आपको बहुत पसंद आएगा दोस्तों। Thank you.